बाल दोस्तों, आइए आज हम जो कविता पढ़ने वाले हैं, उस कविता के रचयिता के बारे में कुछ जानकारी प्राप्त करें। कवि परिचय, नाम द्वारका प्रसाद माहेश्वरी, जन्मस्थल रोहता, आगरा, उत्तर प्रदेश, जन्मतिथि 1 दिसंबर 1916, मृत्युतिथि 29 अगस्त उन्नीस सौ अट्ठानवे। साहित्य, छह काव्य संग्रह, दो खंड काव्य, 26 बाल साहित्य, तीन कहानी संग्रह, प्रसिद्ध कृति इतना ऊँचा उठो, माँ, यह वसंत ऋतु, कौन सिखाता है चिड़ियों को, उठो धरा के अमर सपूतों इत्यादि। उठो धरा के अमर सपूतों, पुनः नया निर्माण करो, जन जन के जीवन में फिर से नव स्फूर्ति नव प्राण भरो। नई प्रात है नई बात है, नई किरण है ज्योति नई, नई उमंगे नई तरंगे, नई आस है सांस नई, युग युग के मुरझे सुमनों में नई नई मुस्कान भरो, उठो धरा के अमर सपूतों, पुनः नया निर्माण करो। समझूती, हे भारत माता के अमर सपूतों, अब पुनः नया निर्माण करने का समय आ गया है। गुलामी में से मुक्त हर एक व्यक्ति के जीवन में फिर से एक नई चेतना, नए प्राण भरने का काम आपको करना है। अब तो हर रोज नई सुबह, सूरज की नई किरण हमारे लिए नई बात और नया प्रकाश लेकर आ रही है। अब तो हर एक के मन में नई उमंग और तरंग है। आजादी की इस नई सुबह की सांस के साथ ही सबकी आश पूर्ण करनी है। इन मुरझाए फूलों में नई जान भरनी है। डाल डाल पर बैठ विहग कुछ नए स्वरों में गाते हैं, गुनगुन गुनगुन करते भौरे मस्त उधर मंडराते हैं। नवयुग की नूतन वीणा में नया राग नवगान भरो, उठो धरा के अमर सपूतों, पुनः नया निर्माण करो। समझूती, आजादी की इस स्फूर्ति से भरी सुबह से सब खुश है। डालियों पर बैठे हुए पक्षी भी गीत गा रहे हैं। लगता है जैसे उन्हें भी नया स्वर मिला हो। बाग में चारों और भौरों का गुंजराव सुनाई पड़ता है। इस अमर धरा के हे अमर सपूतों, आजादी के बाद देश में नया युग आया है। इस नए युग रूपी वीणा में तुम नया राग और नया गीत भर के कुछ नया निर्माण करो।
कली कली खिल रही इधर, वह फूल फूल मुस्काया है। धरती माँ की आज हो रही नई सुनहरी काया है। नूतन मंगलमय ध्वनियों से गुंजित जग उद्यान करो, उठो धरा के अमर सपूतो, पुनः नया निर्माण करो। समझौती, आज भारत रूपी उद्यान की हर एक कली खिल रही है और सारे फूल मुस्कुरा रहे हैं। आज़ादी के सूर्य ने सारी धरती को प्रकाशित किया है। ऐसा लगता है कि धरती माता का शरीर सुनहरा हो गया हो। हे वीर सपूतों, तुम्हें अपनी मंगलमय वाणी से जगरूपी उद्यान को गुंजित करना है। सरस्वती का पावन मंदिर शुभ संपत्ति तुम्हारी है। तुम में से हर बालक इसका रक्षक और पुजारी है। शत शत दीपक जला ज्ञान के नवयुग का आह्वान करो। उठो धरा के अमर सपूतों, पुनः नया निर्माण करो। समझौती, यह पूरा देश सरस्वती का मंदिर है। यहाँ की शुभ कल्याणकारी विद्याएँ ही तुम्हारी संपत्ति है। तुम में से प्रत्येक बालक इस शुभ विद्या मंदिर का रक्षक और पुजारी है। तुम्हें यहाँ कोटि कोटि ज्ञान के दीपक जलाकर नए युग का आह्वान करना है। हे अमर सपूतों, इस कल्याणकारी ज्ञान के द्वारा ही तुम नए युग का निर्माण करो।